म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री बड़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है। इस फाइनेंशियल ईयर में अभी तक 70 लाख नए फोलियो खुले हैं। अगर आप भी आने वाले कुछ समय के लिए पाँच साल या उससे अधिक के लिए कोई investment प्लान ढूंढ रहे हैं तो ICICI prudential mutual fund का transport एंड लॉजिस्टिक एनएफओ ये छः तारीख को लॉन्च हो रहा है और इसकी क्लोजिंग होगी 20 अक्टूबर को। इस फंड में investment आप 5000 रुपीज़ लमसम से कर सकते हैं, यानी एक बार ही आपको इन्वेस्ट करना है तो मिनिमम 5000 आपको इन्वेस्ट करना होगा और एस I P thousand rupees से शुरू कर सकते हैं। इस फंड का एग्जिट लोड यानी फंड से पैसा निकालने पे जो पैसा कटता है वो अगर आप एक महीने से पहले निकालते हैं तो एक परसेंट है और एक महीने के बाद निकालेंगे तो कोई एग्जिट लोड नहीं है। इस फंड के फंड मैनेजर हैं हरीश विहानी, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं और ओवरसीज देखेंगे शर्मिला डिमेलो। अभी तक ऑटो सेक्टर में काफ़ी चैलेंजेस से जूझ रहा था, इसके पास रोज़ नई नई प्रॉब्लम आ रही थी, कभी बी एस फोर का प्रॉब्लम, कभी मेटल प्राइस का बढ़ना, कभी कोरोना और कभी सेमीकंडक्टर चिप्स की कमी। लेकिन कुछ अभी कुछ समय से ऑटो सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और जब भी कोई एनएफओ लॉन्च होता है तो आने वाले समय को देखकर ही वो प्रोडक्ट तैयार किया जाता है। ऑटो सेक्टर और transport सेक्टर में आने वाले पाँच छः सालों के लिए बहुत अच्छी ग्रोथ की संभावनाएं बन रही हैं, जो आपके लिए एक बहुत अच्छी investment की अपॉर्चुनिटी भी बनाता है। आपने नोट किया होगा कि अमेजन, फ्लिपकार्ट जैसी ई कॉमर्स कंपनियां गांव-गांव पे अपनी डिलीवरी कर रही हैं। इन्होंने कंज्यूमर टू सेलर एक ऐसा लॉजिस्टिक नेटवर्क तैयार कर लिया जो काफ़ी एफिशिएंट है। इसी तरह से इंडिया का भी लॉजिस्टिक प्लान लॉन्च हुआ है, अभी हमारे पीएम ने वो प्लान लॉन्च किया है, जो कोशिश की जा रही है कि जो हमारे लॉजिस्टिक का खर्चा है जो अभी तेरह चौदह परसेंट के आसपास है, उसको सिंगल डिजिट पे लाया जाए। इंडिया वर्ल्ड की लार्जेस्ट फिफ्थ इकोनॉमी बन गई है और अभी अभी एक सर्वे आया है कि इंडिया की पर कैपिटल इनकम 2000 डॉलर के पार कर गई है। और रिसर्च ये कहती है कि जब भी कंट्री की पर कैपिटल इनकम 2000 डॉलर के पार करती है तो ऑटो सेक्टर अच्छी ग्रोथ करता है। पहले गाड़ी एक लग्जरी आइटम हुआ करती थी, लेकिन आज की डेट में एक बेसिक नीड है। आपने नोट किया होगा कि लोग आजकल हायर एंड गाड़ियों की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं और जब हम ऑटो सेक्टर की बात करते हैं तो ये केवल गाड़ियां ही नहीं हैं, ये पूरा एक सेक्टर है। आप अपने पोर्टफोलियो का कुछ परसेंटेज इस नए फंड, इस नए एनएफओ में डाल सकते हैं जो काफ़ी अच्छी ग्रोथ देने की क्षमता रखता है। लेकिन ये एक थीमेटिक फंड है जो जिसका रिस्कोमीटर हमेशा हाई होता है। आपको इस प्रोडक्ट के बारे में अगर कुछ जानना है, इस नए फंड के बारे में अगर कुछ जानना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पे प्रश्न पूछ सकते हैं। और अंत में disclaimer, mutual fund investment are subjected to market risk, read all documents carefully before investing. Thank you.